दोस्तों, अब तक तो आपने ऑपरेशन लोटस के बारे में सुना होगा। ऑपरेशन लोटस हो रहा है, तमाम चैनल पर यही दिखाया जाता है हेडलाइन बनाकर कि ऑपरेशन लोटस में BJP लगी हुई है। जहां पर भी सरकार गिरानी होती है, सरकार को तोड़ना होता है, विधायक खरीदने होते हैं, ऐसे आरोप लगते हैं और उसका नाम दे दिया जाता है ऑपरेशन लोटस। लेकिन बिहार में अब ऑपरेशन लोटस जो है वो ध्वस्त होती हुई नजर आ रही है और साथ में ऑपरेशन तीर कमान जो है वो भी खत्म होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि बिहार में अब ऑपरेशन लालटेन शुरू हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, इस वक्त की बड़ी खबर, बड़ी जानकारी आपको दे दें कि बिहार में ऑपरेशन लालटेन ने बड़ा खेल कर दिया है। अब BJP के विधायकों को, जी हाँ, BJP अपने विधायकों को छुपाती हुई नजर आ रही है। यही नहीं, नीतीश बाबू भी अपने विधायकों को घेराबंदी कर रहे हैं, छुपा रहे हैं कि ऑपरेशन लालटेन जो है कहीं उनके तमाम विधायकों को जो जो अभी संपर्क में है उनको अपने पाले में ना ले ले, क्योंकि अब तक बिहार में फ्लोर टेस्ट नहीं हुआ है और फ्लोर टेस्ट की मांग भी गोदी मीडिया की तरफ से नहीं किया जा रहा है। बस सरकार बन गई है, नीतीश बाबू कुर्सी पर बैठ गए हैं, ये मीडिया के लिए संतुष्टि है। लेकिन फ्लोर टेस्ट में ये साबित करना होता है आपको कि आपके पास कितने विधायक है, कितने नेता है जो आपको सपोर्ट कर रहे हैं, आप एक सरकार बनाने के लिए सक्षम है भी या नहीं है। लेकिन अफसोस की बात, ये सब खबर गायब है, ये सब खबर चैनल पर नहीं दिखाया जा रहा, ना ही हवा बनाया जा रहा, ना ही लोगों के दिमाग में डालने की कोशिश की जा रही है कि आखिर बिहार में चल क्या रहा है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि बिहार में चल क्या रहा है और बिहार में BJP कैसे लालटेन से खौफ मान रही है। लालू का लालटेन जो है इस बार जलता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि जो कमाल लालू की तरफ से, लालू की लालटेन की तरफ से किया जा रहा है, इस बात का जिक्र मीडिया करना नहीं चाहती है, क्योंकि खबर है दोस्तों और खबर कानों कान पहुंचती है तो खबरों का असर होता है। ये आप मानते होंगे कि खबरों का असर होता है। अगर आप सच्ची खबर देखेंगे या झूठी खबर देखेंगे, आप दोनों पर यकीन कर लेंगे कि हाँ ये सही है, क्योंकि आजकल गोदी मीडिया झूठी ही खबरें दिखाती है, भले ही बाद में वो फर्जी साबित हो जाती है, लेकिन इन लोगों का इम्पैक्ट देखिए कि किस तरीके से मीडिया ने जनता के दिमाग के साथ खेलना शुरू किया था। लेकिन अब धीरे-धीरे जनता भी समझ रही है और जनता समझदारी के साथ जो है अपना निर्णय, अपना डिसीजन लेते हुए नजर आ रही है, क्योंकि बिहार में खेला तो हो ही गया है, नीतीश बाबू ने कर ही दिया था, लेकिन असली वाला खेला जो है वो अब शुरू हो गया है। न्यूज़ 24 के हवाले से खबर आ रही है कि बिहार में आरजेडी कर सकती है ऑपरेशन लालटेन, BJP शिफ्ट कर सकती है अपने विधायकों को। सूत्रों के हवाले से, ये सूत्र जो है बहुत काम की खबरें बता जाते हैं कभी-कभी, क्योंकि इससे पहले भी सूत्रों के हवाले से बिहार की राजनीति गिरने की खबर जो है वो सामने आई थी। आप सभी को याद होगा, सूत्रों के हवाले से नीतीश जा रहे हैं एनडी के, एनडीए के खेमे में, सूत्रों के हवाले से नीतीश आज शाम करेंगे शपथ ग्रहण, सूत्रों के हवाले से नीतीश कुमार ने की है मुलाकात, बात की है पीएम मोदी से, अमित शाह से, ये सब सूत्रों के हवाले से आ रहा था। तो अब सूत्रों के हवाले से ये खबर आ रही है कि बिहार में आरजेडी कर सकती है ऑपरेशन लालटेन, BJP शिफ्ट करा सकती है अपने विधायकों को, जदयू को भी डर लग रहा है, क्योंकि फ्लोर टेस्ट में, जी हाँ, बिहार विधानसभा स्पीकर ने नीतीश सरकार से फ्लोर टेस्ट से पहले इस्तीफा देने से इनकार कर दिया था। लेकिन अब जो खबर आ रही है, फ्लोर टेस्ट में कितने विधायक नीतीश के साथ है और कितने BJP के साथ है, इस असमंजस में BJP और नीतीश दोनों फंसे हुए हैं कि फ्लोर टेस्ट में ले जाकर किसको खड़ा करें, कौन से लोगों को, क्योंकि अब तक जो बातें सामने आ रही थी, कोई कह रहा था 20 विधायक आरजेडी के संपर्क में है बिहार के, कोई कह रहा है नौ विधायक आरजेडी के संपर्क में है नीतीश खेमे के, कोई कह रहा है BJP के कई सारे विधायक जो है वो आरजेडी के, के संपर्क में है, क्योंकि आरजेडी अभी शांत है और शांति इसलिए बनाई हुई है कि कुछ तो गड़बड़ होने वाला है, कुछ तो खेला होने वाला है। और जीतन राम मांझी का ऊपर से बयान तो आप सुन ही रहे हैं कि एकदम जबरदस्त बयान दे रहे हैं, एकदम रगड़ दे रहे हैं नीतीश बाबू को, इतना सुना रहे हैं कि हर बार हमें वही मंत्रालय दे दिया जाता है, हमें वही चीज पकड़ा दी जाती है, अब हम वो मंत्रालय नहीं लेंगे। इससे पहले उन्होंने कहा हमें तो सीएम का ऑफर मिल रहा था लेकिन हमने वो ठुकरा दिया। तो आखिर चल क्या रहा है, कुछ तो गड़बड़ दिखाई दे रहा है दोस्तों, क्योंकि गड़बड़ अब साफ तौर पर नजर आ रहा है, मीडिया अपने कैमरों में छुपाती भी नजर आ रही है और ब्रेकिंग ब्रेकिंग करके वो सारी खबरें नहीं चल रही है। तो नजर बनाए रखिए कि बिहार में कुछ भी हो सकता है, कुछ भी बड़ा खेल जो है वो लालू के लाल कर सकते हैं। दोस्तों, इस वक्त आप बिहार की राजनीति में किस तरीके से उथल-पुथल हुआ है सब जान रहे हैं। और यही नहीं, बिहार में सर्वे भी हुआ है जिसमें BJP की नैया डूबती हुई नजर आ रही है, जिसमें खेवैया दिया था जदयू, उनकी भी स्थिति कुछ अच्छी नहीं है। तो दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।